नमस्कार मेहमों मदासिफ और आप देख रहे हैं SPN 9 News राजिस्थान में सच्चीन पाइलेट को लेकर फिर सी एक बार मसला खड़ा हो गया कॉंग्रेस के लिए परिशानिया कम अस्टो गहरोत के लिए जादा हो गई हैं उनके तेबर उनके भाव उनके अनुभब जिस तरीके से इस वक्त पाइलेट के सामने रखे जा रहे हैं इससे साफ जाहिर है कि सचीन पाइलेट का वही हाल होने वाला है जो सिंधिया को होने वाला है कैसे आई आई आपको समझाते हैं अशोग गहलोत में पहले क्या का सचीन पाइलेट के बारे में ऐसा ये क्यों जोव Sabrina बहुत सारी सवाल है पहले से मसते हुएbig पहले बाद तो उनको उन्होंने गदा बताया फिर उन्हें ये भी कहा कि उनके साथ ज़्यादा विधायक नहीं है नजादे एमेले हैं अब अशोग गहलोत को ये सब ची कहने की जरूत क्यों पर ही इसका मसला ये नंबर वन क्योंकि वो उनको नीचे दिखाना चाहते हैं नंबर टू जिस तरीके से राहूल गांधी प्रियंका गांधी का उन्हें प्यार मिला उन्हें उनके साथ वो नजर आ अब सचीन पालेट का जवाब आता जब आशोग घलोत ने कहा कि जदा उरने की ज़रूद नहीं है ज्यादा हीरो बनने की ज़रूद नहीं है आप तज्यूर वेकार हैं आप बुजूर आपको अपने उमर का लिहास रखना चाहिए एक दम सही का सचीन पालेट ने क्योंकि सत्ता के गुरूर में इतना भी घमन नहीं दिखाना चाहिए कि किसी की इज़त करना भी आप भूल जाए आप बरे हैं तो आपको सब्दों का इस्तेमाल कहा कब कैसे करना है इस चीज को याद आखना चाहिए आप अपने ही पाटी के नेता को घदार बता रहे हैं राहूल गा लिखना होगा कि राजिस्तान के चुना में क्या होगा सियम के चेहा को लेकर क्या होगा है और सचीन पाले ने फर्मुला यही दिया है ती साफ कर दिये कि सीम क का चेहरा कहन होगा यह बात को समझना पbad चाहिए और इसका मतलब यह के कड़ा एक्शन लेंग भाले हैं कर दो